दोस्तों मल्टीपल लोन एप्लीकेशन से आप लोगों ने Loan लिया है और आप लोग फंस चुके हो। यहाँ पर बहुत सारे लोग कमेंट्स कर रहे हैं कि मल्टीपल लोन्स के ऊपर जो है प्लीज़ वीडियो बनाओ। बहुत सारे लोगों ने मल्टीपल लोन एप्लीकेशन से Loan लिया है, अलग अलग तरीके का लोन एप्लीकेशन लिया है। तो आज इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि मानो 10 लोन एप्लीकेशन है, 10 लोन एप्लीकेशन से आप लोगों ने सभी एप्लीकेशन में से एक एक लाख रुपए करके आपने Loan लिया है और आप चुका नहीं पा रहे हो, तो यहां पर आप लोगों के साथ क्या हो सकता है। दोस्तों इस वीडियो में आप लोगों को सब कुछ चीजें बताऊंगा, डिटेल वाइज आप लोगों को समझाऊंगा। तो यहाँ पर आप लोगों को पूरा वीडियो एंड तक देखना पड़ेगा, तभी सही तरीके का इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मिलेगा, नहीं तो आप लोगों को सही तरीके की जानकारी नहीं मिलेगा। तो सभी से मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि अगर आप लोग नए हो, अभी तक सब्सक्राइब बटन प्रेस नहीं किए हो, अगर आप लोग वीडियो देख रहे हो पूरा एंड तक तो देखना ही पड़ेगा, और साथ ही साथ सब्सक्राइब बटन प्रेस करके बेल आइकन को जरूर जरूर प्रेस करें, सब कुछ जो है इन्फॉर्मेशन आप लोगों को नोटिफिकेशन में अपडेट मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर मल्टीपल लोन एप्लीकेशंस, यहाँ पर लगभग 85 टू 90% लोगों ने जो है मल्टीपल लोन एप्लीकेशन से Loan लिया है। जब सिबिल सही था तब क्या किया था, एक लोन एप्लीकेशन से Loan मिल गया तो दूसरे लोन एप्लीकेशन में इस तरीके से मतलब 5-10 लोन एप्लीकेशन में जाके अप्लाई कर दिया और सभी में से Loan मिल गया, अच्छा खासा Loan मिला, क्योंकि तब आपका सिबिल सही था। और सिबिल सही अगर आपको Loan मिल रहा है एट द टाइम अगर आप अप्लाई करते हो तो आपको Loan मिलेगा 100%, अगर कोई भी ऐसा रिपोर्ट खराब नहीं होता है तो। अगर मानो रिपोर्ट खराब हो जाता है तभी जाके वहां पर रिजेक्शन मिलता है। लेकिन यहां पर मानो आप लोग Loan लेते हो, आप लोगों को, आप लोगों का सिबिल जो है इंस्टेंट खराब नहीं था तब जब आपने लिया था, तब क्या हुआ था, अलग अलग जगह से Loan मिल गया था। अच्छा सिबिल की वजह से आप लोगों को बड़ा बड़ा अमाउंट भी मिल गया। मानो कि 10 लोन एप्लीकेशन में से आप लोगों ने सभी में से एक एक लाख रुपए करके लिया है और आप रिपेमेंट नहीं कर पा रहे हो, कुछ में रिपेमेंट किया, कुछ में रिपेमेंट नहीं किया, कुछ बाकी है, ऐसा जो है सिचुएशन हो गया है। या फिर आपने एक भी रिपेमेंट नहीं किया, कर नहीं पा रहे हो, जॉब लॉस, हेल्थ इशू, कुछ भी रीजन हो सकता है। यहाँ पर आप लोगों के मन में डर है कि क्या कर सकता है कंपनी, क्योंकि अमाउंट बड़ा है, 10 लाख के आसपास जो है अमाउंट हो गया है। यहाँ पर आप लोगों के मन में डर है कंपनी आपके साथ आप कुछ कर ना दे। यहाँ पर देखिए एक चीज बताने की कोशिश करूंगा आप लोगों को, आप मानो मल्टीपल लोन एप्लीकेशंस के बारे में सोच रहे हो, 10 लाख का अमाउंट आप लोग देख रहे हो, लेकिन यहाँ पर आप लोग देखो कि एक लोन एप्लीकेशंस में आपने कितना Loan लिया है, एक में तो 1 ही लाख है। अब वो एप्लीकेशन आप लोगों के पीछे पड़ा रहेगा Loan वापस लेने के लिए, ठीक है, जो भी पैसा है वो वापस लेने के लिए। तो सेम तरीके का ऐसा नहीं कि आप लोगों ने 10 लाख लिया है एक अलग, मतलब ज्वाइंट आप कर रहे हो सभी को मिलाकर, और ज़्यादा से ज़्यादा जो है आप लोगों को नुकसान होगा, आप लोग सोच रहे हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। एक लोन एप्लीकेशन जैसे आप लोगों को परेशान करता था, 10 लोन एप्लीकेशन में सेम उसी तरीके से होगा, बस मल्टीप्लाई हो जाएगा उसका। मानो आप एक लोन एप्लीकेशन में Loan लिए, आप वहां पर Default करके आप फंस गए, आप लोगों के पास मानो 50 कॉल्स आ रहा है, तो मानो 10 लोन एप्लीकेशन से Loan लिया है, सेम एप्लीकेशन में आप लोग समझो कि सेम तरीके से 50-50 कॉल्स आ रहा है, तो आप लोगों के पास कितना कॉल्स आएगा। तो सेम उसी तरीके का चीजें आप लोगों को समझना होगा। यहां पर आप लोगों के पास इसी तरीके से कॉल्स आएगा, ऐसा नहीं कि आपने 10 लाख लिया है तो आपके पास 200-300 बार कॉल आएगा एक्स्ट्रा, ठीक है, ऐसा मैं बता रहा हूं, ऐसा कोई भी कुछ ही नहीं होता, ठीक है।
तो आप लोगों को कोई भी ऐसा डरने की जरूरत नहीं कि आपने Loan लिया है, रिपेमेंट नहीं कर पा रहे हो, अमाउंट बहुत बड़ा है। मल्टीपल लोन एप्लीकेशन से अमाउंट जो है आप लोग जोड़ के मत देखो, जितना आपने लिया है एक एक लोन एप्लीकेशन से उसी लोन एप्लीकेशन को देखो। लेकिन यहाँ पर आप लोगों को एक चीज़ और ध्यान रखना है कि उसमें ईसीएस अगर एक्टिवेट है तो उस चीज़ को आप थोड़ा सा ध्यान में रखो। हालांकि कुछ करता नहीं है, लेकिन अगर ईसीएस है तो वो लोग चाहे तो आप लोगों के ऊपर ईसीएस बाउंस का केस कर सकता है। बहुत सारे लोग बोलते हैं मेरा एक साल हो गया है, दो साल हो गया है, अभी तक मेरा कोई कुछ नहीं किया है, ईसीएस एक्टिवेट है। देखिए जिसके साथ नहीं हुआ है वो आगे हो भी सकता है या फिर उसका लक भी प्रेफर कर दिया। अब आपके साथ जो है ये लक प्रेफर करेगा, ये लक प्रेफर करेगा, ये कहाँ पे आप लोगों को थोड़ी पता है। अगर मानो आपने ऐसा सोचा कि भाई मेरा भी लक प्रेफर कर देगा और आपने देखा कि आपके पास ही नोटिस आ गया, तो आप क्या करोगे? तब दिक्कत होगा कि हैरेसमेंट होगा। और ये नोटिस भेजने का मतलब है वो लोग अपना फायदा लूटेगा। यहाँ पर फायदा कैसे लूटेगा? आप लोग एक लाख Loan लिए हो, आपको रिपेमेंट करना है, आप लोगों को सेटलमेंट करने के लिए बोलेगा, तब बोलेगा कि आप एक काम करो, आपको मैं बोल रहा हूँ कोर्ट तक जाने की जरूरत नहीं है, कोर्ट में ऑलरेडी केस हो चुका है तो मैं केस विड्रॉ कर लूंगा, आप लोग एक काम करो डेढ़ लाख दे दो मुझे। एक लाख का डेढ़ लाख मांगेगा, क्योंकि उनको पता है भाई अभी जो है जो भी जिसके ऊपर केस किया है वो बंदा डर रहा है, कोर्ट में ऑलरेडी केस चला गया है और इसीलिए वो मेरे साथ कॉन्टैक्ट किया है और उसी का फायदा वो लोग उठाएगा, वो बोलेगा डेढ़ लाख दो, केस विड्रॉ कर लूंगा। और बहुत सारे लोग इसका जो है कर भी लेते हैं, पहले नहीं कर पाता था, लेकिन जब इस तरीके का केस कर देता है तब वो पेनल्टी हो या फिर जो भी है वो मांगता है और वो पेमेंट कर भी देता है, जो कि सबसे ज़्यादा एक गलत चीज़ है, करना नहीं है ऐसा। आप लोगों के पास अगर कोर्ट से समन आ रहा है तो आप लोग कोर्ट में ज़रूर जाए, ठीक है, कोर्ट में जाकर ही आप लोग उसका सॉल्यूशन ले। यहाँ पर आप लोगों को मैं बता रहा हूँ, अगर एक लाख का Loan है तो वहां पर आप लोग बीस तीस हज़ार में भी सेटलमेंट करके आप निकल सकते हो। यहाँ पर आप लोगों को ये चीज़ ध्यान में रखना है कि अगर आप शॉर्टकट वे में आप लोग निकलने की कोशिश करोगे, क्योंकि आप ऑलरेडी फंस चुके हो, अब शॉर्टकट अपनाने में कोई मतलब ये नहीं अच्छा काम नहीं होने वाला है आप लोगों का, ठीक है, आप लोगों का साथ जो है बुराई होने वाला है। तो यहाँ पर आप लोग शॉर्टकट ना अपना कर आप लोग जो भी है वहाँ पर जाओ और जाकर एडवोकेट वगैरह हायर करो और वहाँ पर जाके अपना केस जो है देखो वहाँ पर क्या है, क्या बोल रहा है, क्या नहीं बोल रहा है। एट द एंड तक सेटलमेंट ही होता है, कोई भी जेल वगैरह, कोई भी केस, कोई फाइन वगैरह नहीं लगता है, ठीक है। आप लोगों को यहाँ पर सोचना है, आप अकेले के बारे में सोच रहे हो, आपके जैसा लाखों लोग यहाँ पर इस तरीके का केस में फंसा हुआ है, मतलब मल्टीपल लोन एप्लीकेशन लेके फंस चुके हैं। आप अकेले के बारे में सोच रहे हो, आपने एक लाख करके आपने Loan लिया है, आपके जैसा लाखों लोग, लाखों लोग, लाखों इस तरीके से Loan लिया है, ठीक है। वो जो भी कंपनी है वो लाखों के तादादों में, मतलब एक हज़ार करोड़ के आसपास जो उनका एसेट है, कितने लोगों को कितना पैसा दिया है आप लोग सोच भी सोच भी नहीं सकते, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों को डरने की, घबराने की जरूरत नहीं कि आप लोगों के ऊपर ही कोई एक्शन लेगा, लेगा तो सभी के ऊपर लेगा, नहीं लेगा तो किसी के ऊपर नहीं लेगा, ठीक है। ये मैं बता रहा हूँ, लेकिन आप लोगों को समझना होगा कि अगर लेना होगा एक्शन तो सभी के ऊपर लेना होगा, जितने लोग हैं, अब सभी के ऊपर लेना पॉसिबल नहीं है। अब सभी के ऊपर पॉसिबल नहीं है तो एक के ऊपर लेके उसका क्या फायदा होने वाला है, ये चीज़ आप लोग समझो। तो आप लोग मल्टीपल लोन एप्लीकेशन से चाहे एक लाख लिए हो या फिर पचास हज़ार लिए हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। बस आप लोग देखो कि आपका खुद का टाइम आप लोग देखो, आपके पास पैसा जब आएगा आप रिपेमेंट कर देना धीरे धीरे करके, कोई भी दिक्कत आने वाला नहीं है। बस वो लोग आप लोगों को परेशान करते जाएगा, जितना जल्दी उनको पैसा मिलेगा उनका ही प्रॉफिट है, वो जो अलग जगह पर जाके इन्वेस्ट करेगा। बस इसीलिए जो है वो अपना जो है जोर लगा देते हैं आप लोगों के पीछे कि भाई ये जो है पैसा अभी जो है मिलना चाहिए। तो आप लोगों को आई होप कि सब कुछ समझ में आ गया होगा। मल्टीपल लोन एप्लीकेशन हो, कुछ भी हो, आप लोगों को डरना घबराना नहीं है। कुछ भी हो, आप लोगों को एक चीज़ समझना है, टाइम लेके पेमेंट कर देना है, धीरे धीरे करके पेमेंट करना है, कोई भी हड़बड़ी नहीं है, कोई भी ऐसा गलत काम करना नहीं है जिसकी वजह से आप लोगों को नुकसान हो। सबसे पहले आप खुद के बारे में सोचो, उसके बाद कंपनी के बारे में सोचो। कंपनी आपके बारे में सोचता नहीं है, वो बिजनेस करने के लिए आए हैं, तो वो अपना बिजनेस अगर कर रहे हैं तो वहीं पर आप लोग भी अपना जो है काम करो। पैसा लिया है आप पेमेंट करना, लेकिन आपका टाइम जब होगा तब पेमेंट करना, पैसा जब होगा पेमेंट करना, बात खत्म यहीं पर। तो दोस्तों आई इस वीडियो से आप लोगों को सही तरीके की जानकारी दे पाए हो। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, दोस्तों के साथ भी शेयर करें, सब्सक्राइब बटन प्रेस करना ना भूले। तब तक के लिए चलते रहो, बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।